हेलो दोस्तों, मेरे channel Ajay tailors online tailoring classes में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे pant ki cutting kaise karte हैं। तो सबसे पहले मेज़रमेंट देख लेते हैं। लंबाई इकतालीस, कमर इकतालीस, सीट तैंतालीस, मोरी सोलह, जांघ साढ़े अट्ठाईस और लटक सत्ताईस। दोस्तों ये प्लेट वाली पैंट है मोटे आदमी की। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले कपड़े को उल्टा करके डबल करके बिछा लेना है। फिर उसमें नीचे से एक सीधी लाइन खींचनी है। अब तीन साढ़े तीन इंच का मार्जिन रख के बॉटम की लाइन लगानी है। अब हम लंबाई का निशान लगाएंगे। लंबाई है इनकी 41 इंच, इकतालीस इंच। इकतालीस इंच पे नीचे बॉटम की लाइन पे हम इकतालीस इंच पे इंची टेप रखेंगे और ऊपर एक इंच छोड़ के निशान लगा लेंगे। एक इंच दोस्तों हम बेल्ट का छोड़ते हैं, वैसे बेल्ट डेढ़ इंच का होता है, आधा इंच मार्जिन में चला जाता है तो एक इंच छोड़ के लगाते हैं। और इनकी लटक है सत्ताईस, तो सत्ताईस का सत्ताईस में दो इंच छोड़ के पच्चीस और पच्चीस में दो का भाग देंगे तो साढ़े बारह पे हम निशान लगा लेंगे और कम घुटने का निशान बारह इंच पे लगाएंगे। अब हम थाई का जांघ का निशान लगाएंगे। एक डेढ़ इंच छोड़ के डेढ़ इंच छोड़ेंगे, लूज है ये पैंट। बैक पार्ट थोड़ा सा बड़ा रखना है तो डेढ़ इंच छोड़ के लगाएंगे तो ये आएगा साढ़े तेरह, साढ़े तेरह कनारी छोड़ के साढ़े तेरह पे और पौन इंच पीछे और मिडिल का पौनी सात पे मिडिल का निशान लगा लेंगे। दोस्तों ये है आठ, तो हम मोरी का लगाएंगे साढ़े छः इंच पे मिडिल का, क्योंकि दोस्तों ये बड़ी जांघ की है। देखिए दोस्तों आठ इधर और, और मिडिल बीच में चार पे मिडिल पे आ जाएगा। दोस्तों हमने सेंटर लाइन थोड़ा इधर रखा है क्योंकि बैक पार्ट आने के लिए हमको थोड़ा सा मोरी का निशान उधर से लगाना है, इसलिए हमारी ये सेंटर लाइन थोड़ी टेढ़ी आएगी। क्योंकि दोस्तों अगर हम सेंटर लाइन को एकदम बराबर सीधा कर लेंगे तो मोरी ये पार्ट कपड़ा थोड़ा कम पड़ जाएगा पिछले पार्ट के लिए, इसलिए हमने मोरी का सेंटर साढ़े छः पे ही लगाया है, वरना बैक पार्ट इसका नहीं आता क्योंकि इसकी जांघ थाई ज़्यादा है साढ़े अट्ठाईस। अगर चौबीस पच्चीस होता तो हम सेंटर लाइन एकदम सीधी रख सकते थे। अब हम इन सबको सीधा कर लेंगे स्ट्रेट। ये देखिए ऐसे एकदम सीधा कर लेंगे। ये घुटने का निशान।
दोस्तों हम लटक और भी कई तरीके से निकाल सकते हैं। जैसे फिटिंग पैंट होती है तो हम आधा करके तीन इंच कम कर देते हैं, क्योंकि उसमें जो फ्रंट भाग है वह थोड़ा सा नीचे उतरता है, इसमें ज़्यादा उतरेगा। ये अब हम शेप दे देंगे, इसमें घुटने का निशान की हमें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये शेप आ जाए वैसे ही ठीक है, क्योंकि ये लूज पैंट है दोस्तों। अब इससे हम मोरी तक अच्छे से देख लेते हैं शेप दोस्तों। शेप अच्छा सा आ जाना चाहिए, लूज पैंट है। अगर टाइट फिटिंग होती तो हम फट्टी को थोड़ा नीचे और कर लेते ज़्यादा शेप देने के लिए। ये मोरी तक और थोड़ा सा नीचे टेढ़ा करके निशान लगा लेंगे। अब हम यही निशान, ये देखिए ये पाँच पे आ रहा है तो उधर दस पे लगा देंगे। दोस्तों लटक के बहुत फॉर्मूले हैं, फिटिंग pant ki cutting करके बताऊंगा तब आपको अलग फॉर्मूला बताऊंगा मैं। अभी ये लूज़ पैंट की है तो इसका फ्रंट भाग थोड़ा सा आधा पौन इंच ज़्यादा नीचे उतरेगा, तो उस हिसाब से अगर मैं करता तो इसकी लटक कम हो जाती। इस पट्टी से भी सेव दे देंगे उधर की साइड ऐसे। अब ऊपर का शेप थोड़ा सा देना है क्योंकि इसमें प्लेट आनी है, ज़्यादा टेढ़ा नहीं करना है अपन को ऊपर से। अब हम थाई वाले निशान को नाप के पौन इंच छोड़े हुए को ऊपर भी इतना ही निशान लगा लेंगे। इसमें कमर नापने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, क्योंकि इसमें प्लेट डलेगी तो वो एडजस्ट हो जाएगा। और ये ऊपर वाला निशान भी इसमें स्ट्रेट आता है। फिटिंग पैंट में आधा इंच वो अंदर की तरफ चला जाता है निशान, थोड़ा टेढ़ा आता है, इसमें स्ट्रेट आता है। प्लेट का निशान लगा देंगे दोस्तों। दोस्तों जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन को दबाएं। ये देखिए दोस्तों सवा दो से ढाई तक भी अपन नीचे उतार सकते हैं। वो तो इंसान को देख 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 के उसको कितना पेट है उस हिसाब से उतारना पड़ता है। टेलरिंग में दोस्तों कोई फॉर्मूला फिक्स नहीं है, आदमी एक्सपीरियंस से सीखता है। ऐसे नहीं कि आपने फॉर्मूला रट लिया और आप हर आदमी की कटिंग कर देंगे, नहीं दोस्तों, अगले का शेप देखना पड़ता है। अब मैं इस पर लंबाई और कमर लिख दूंगा, जिससे कि कारीगर को पता चल जाए कि ये कितने कमर की और कितनी लंबाई की पैंट है। ये देखिए दोस्तों, अगर लटक की बात करूं तो फिटिंग में अपन दोस्तों आधा करके उसमें से तीन इंच कम कर देते हैं। पर दोस्तों ये फिटिंग पैंट नहीं है दोस्तों, लूज पैंट है, क्योंकि इसमें अगला फ्रंट ज़्यादा नीचे उतरा है, इसलिए मैंने लटक का दूसरा फॉर्मूला लगाया है। अगले वीडियो में मैं आपको फिटिंग pant ki cutting करके दिखाऊंगा, उसमें अलग फॉर्मूला लगाऊंगा। अब कटिंग कर लेंगे मार्क के ऊपर ऊपर दोस्तों, ये शेप आएगा थोड़ा सा, ये देखिए जैसे मैंने दिया है, अच्छे से मार्क के ऊपर कटिंग कर लेंगे दोस्तों।
दोस्तों ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। और कोई भी आपके मन में डाउट हो वो मुझे कमेंट बॉक्स में आके आप पूछ सकते हैं। ये देखिए दोस्तों, ऐसे चलानी है कैंची, सेप ऐसे देना है। ये आप कटिंग करेंगे वैसे वैसे सीख जाएंगे। मैंने पैंट स्टिचिंग का भी वीडियो बना रखे हैं, प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। ये चेन का कट है दोस्तों। ये अपना फ्रंट पार्ट कटिंग हो गया है दोस्तों। नीचे से बॉटम सीधा कर देंगे। अब हम बैक पार्ट की कटिंग करेंगे दोस्तों। पहले कपड़े को सीधा कर लेता हूँ दोस्तों। जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको काट के अलग कर देता हूँ। इसको ऐसे बिछाएंगे। अब इस पे फ्रंट भाग को रखेंगे। दोस्तों कुछ लोग क्या करते हैं कि लटक के निशान से डेढ़ इंच नीचे थाई का निशान लगाते हैं, जो कि गलत है, क्योंकि उससे अपनी थाई बड़ी हो जाएगी दोस्तों। आप कभी ट्राई कर लेना, जितना रखोगे उससे एक डेढ़ इंच एक्स्ट्रा हो जाएगी। हाँ, आप लटक से आधा इंच नीचे थाई का निशान लगा सकते हो, पर डेढ़ इंच नहीं दोस्तों। अब हम बैक पार्ट की मार्किंग करेंगे। पहले ऊपर वाला निशान ये थोड़ा सा ऊपर आएगा, देखिए ऐसे शेप आएगा बैक वाले में। ये देखिए दोस्तों, अब ये इसमें भी ये थोड़ा सा टेढ़ा रहेगा ऐसे। अब हम बॉटम का निशान लगा लेंगे, थाई का निशान लगाएंगे दोस्तों। कमर देखिए इसकी सा इकतालीस है तो सवा दस और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा, चौथा हिस्सा कमर का और डेढ़ इंच एक्स्ट्रा, जो पीछे डाट डलती है उसके लिए डेढ़ इंच एक्स्ट्रा। ये देखिए दोस्तों, जांघ की आधा इंच मार्जिन का छोड़ के नापनी है अपन को। ये देखिए पूरी साढ़े अट्ठाईस है दोस्तों, आधा इंच मार्जिन का छोड़ के इधर भी हम आधा इंच छोड़ेंगे, ये एक्स्ट्रा लगाएंगे। थोड़ा सा टेढ़ा लगाना है दोस्तों ये निशान अपन को, जिससे एकदम परफेक्ट नाप के अनुसार ही थाई रहेगी। अब ये शेप दे लेंगे। कुछ लोग ये शेप में भी क्या करते हैं दोस्तों, पहले ही तीन इंच का डेढ़ इंच का ऐसे निशान लगा लेते हैं, वो गलत है। ऐसे नाप के लगाना चाहिए जिससे क्या परफेक्ट आए। ये मोटी मोटे आदमी की है तो इसमें थोड़ा सा बैक पार्ट एक्स्ट्रा ही ज़्यादा रहेगा, कोई दिक्कत वाली नहीं है। साढ़े तीन इंच तक रह सकता है दोस्तों एक्स्ट्रा, और नीचे मोरी में डेढ़ से सवा डेढ़ एक्स्ट्रा रह सकता है। और ये निशान थोड़ा सा टेढ़ा आएगा पीछे वाला ऐसे।
ये देखिए दोस्तों, अब इसमें भी शेप दे देंगे ऐसे। ये अपनी मार्किंग हो गई है दोस्तों। ये आपको लटक नाप के दिखाता हूँ दोस्तों। ये देखिए, ये बेल्ट मैंने साथ में ही नाप लिया है इसमें, तो आप सोचोगे बेल्ट का नहीं है, पूरी सत्ताईस रहेगी दोस्तों। ये लूज़ पैंट में आधा एक इंच एक्स्ट्रा रह सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है, पर आप ऐसे कटिंग करोगे तो आपकी एकदम परफेक्ट रहेगी दोस्तों। फिटिंग पैंट की लटक मैं आपको फिटिंग पैंट की जब कटिंग करूँगा तब बताऊँगा। अब अच्छे से इसकी कटिंग कर लेते हैं दोस्तों। दोस्तों जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल सके। अब कमर का मार्जिन रख देंगे दो इंच का, ऐसे कटिंग करेंगे दोस्तों। और थाई में भी कुछ एक्स्ट्रा मार्जिन रख देंगे ताकि कभी ज़रूरत पड़े तो हम थोड़ा एडजस्टमेंट कर सकें। एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है दोस्तों थाई में भी, बस ऊपर ऊपर। अब मार्किंग पे आ जाना है वापस। ये देखिए, अब मार्किंग के ऊपर ऊपर कटिंग कर देनी है ऐसे। फिटिंग पैंट की कटिंग दोस्तों मैं आपको अगले वीडियो में बताऊंगा, उसके कुछ फॉर्मूले अलग हैं। ये प्लेट वाली पैंट है, इसकी कमर ज़्यादा है। ये देखिए थाई नाप को दिखाता हूँ मैं आपको। आधा इंच मार्जिन इधर रखना है, आधा इंच उधर मार्जिन रखना है। ये सवा बारह पे आ रहा है देखिए दोस्तों। अब सवा बारह पे इंची टेप को पकड़ के और अगले निशान तक, बैक वाले निशान तक ले जाना है। ये देखिए दोस्तों पूरी साढ़े अट्ठाईस है मार्जिन निकाल के छोड़ के। ये देखिए दोस्तों एकदम परफेक्ट बैठी है। अगर अपन डेढ़ इंच नीचे ले लेते हो तो वो थोड़ा एक्स्ट्रा हो जाता है, एक डेढ़ इंच, वो नहीं लेना है दोस्तों, अपन को ध्यान रखना है। कुछ लोग क्या करते हैं, डेढ़ इंच नीचे थाई का निशान एक्स्ट्रा अलग से लगाते हैं लटक से, वो नहीं लगाना है अपन को। ये देखिए दोस्तों अपनी कटिंग हो गई है अच्छे से। जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।